कोरोना महामारी के इस बीमारी का वैक्सीन सबसे पहले किसे मिलेगा, ये पैसा तय करेगा, क्योंकि टीका बनाने के लिए लगभग दो अरब डॉलर से ज़्यादा खर्च आता है। इस खर्च में कौन-कौन से देश शामिल हैं, किस-किस देश ने कितनी राशि आवंटित किया है, इन्हीं तमाम सवालों का जवाब लेकर के हम आए हैं। वीडियो शुरू करने से पहले यूट्यूब पर मौजूद चैनल जनता जीएस एकेडमी को सब्सक्राइब कर लीजिए और सबसे पहले हमसे जुड़ने के लिए बेल आइकन को दबा लीजिए। कोरोना वायरस एक ऐसी है बीमारी जो अमीर हो या गरीब सभी देशों पर बहुत बुरा प्रभाव डाला है, लेकिन इसका वैक्सीन सबसे पहले अमीर देशों को दिया जाएगा तथा बाद में कुछ रियायती दरों पर या मुफ्त में कुछ गरीब देशों को प्रोवाइड किया जाएगा। आज के डेट में दुनिया में सत्तर से ज़्यादा प्रोजेक्ट वैक्सीन पे काम कर रही है। कुछ एक्सपेरिमेंट फर्स्ट फेज को पार कर चुकी है, जबकि कुछ एक्सपेरिमेंट सेकेंड फेज में है। इस दौड़ में सबसे आगे Oxford university एवं astrazeneca सबसे आगे है। इतना आगे है कि वह third phase में प्रवेश कर चुका है तथा सफलता ही सफलता दिखाई पड़ रहा है। वैक्सीन पर पूरा डिटेल देने से पहले आपको वैक्सीन और मेडिसिन में अंतर समझना चाहिए। मेडिसिन यानी कि दवाई बीमारी को ठीक करता है, जबकि वैक्सीन बीमारी होने ही नहीं देता है। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार छुरी, कैंची एवं सणसी से गोली यानी कि बुलेट को शरीर से बाहर निकाल कर मलहम पट्टी करते हैं, जबकि बुलेट प्रूफ जैकेट हमें गोली लगने ही नहीं देता है। यहाँ छुरी, कैंची, मलहम एवं डिटॉल मेडिसिन है, जबकि बुलेट प्रूफ जैकेट वैक्सीन है। दुनिया भर के अमीर देश प्री बुकिंग कर रहा है, जिसमें अमेरिका, ब्रिटेन, कनाडा, चाइना और जापान शामिल है, जिसे इस वर्ष के अंत तक पूरी जनसंख्या को टीकाकरण कर दिया जाएगा। आइए हम जानते हैं कौन-कौन से देश ने कितनी राशि आवंटित किया है। ठीक है, ये वैक्सीन सबसे पहले उस देश को मिलेगा जो इसके डेवलपमेंट में सबसे ज़्यादा पैसा लगाया है। यहाँ बात करेंगे कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को जिसने कोरोना वायरस के वैक्सीन को ईजाद करने में बहुत बड़ी अमाउंट में पैसा लगाया है।
बिल एंड मेलिंडा गेट्स ने 75 करोड़ डॉलर यानी कि 50 अरब से ज़्यादा धनराशि आवंटित किया है। ब्रिटिश सरकार ने 33 करोड़ डॉलर यानी कि 25 अरब से ज़्यादा पैसा लगाया है। अमेरिका के बायोमेडिकल एवं एडवांस कंपनी ने एक अरब डॉलर यानी कि 75 अरब रुपया लगाया है। वहीं भारतीय मूल के उद्योगपति लक्ष्मी मित्तल ने 41 लाख रुपया लगाया है, जो लगभग 31 करोड़ बनता है। जब वैक्सीन तैयार हो जाएगी, पूरी तरह से सारे फेज को पार कर जाएंगे, तो किस देश को सबसे पहले कितना मिलेगा? सबसे पहले ब्रिटेन को 10 करोड़ डोज मिलेगा, इसके बाद 30 करोड़ डोज अमेरिका को मिलेगा, यानी कि 40 करोड़ डोज इन्हीं दो देशों को सबसे पहले मिलेगा। इसके पहले किसी भी देश का उस पर कोई अधिकार नहीं है। बात करते हैं, जब तक पूरी दुनिया इस वैक्सीन को ईजाद कर लेती है, पूरी दुनिया इस वैक्सीन को प्रयोग करती है, तब तक भारत में क्या चल रहा है। हम एक रिपोर्ट आपके सामने प्रेजेंट करना चाहते हैं। इस रिपोर्ट को आप ध्यानपूर्वक सुनिए।
The human trials of indigenous Covaxin being jointly developed by Bharat Biotech and ICMR. Human trials of Covaxin has started at the 12 center in India and the result can be expected in 2 or 3 months.
Bharat ने भी कोवैक्सीन के नाम से वैक्सीन का ईजाद करने में लगी है, जिनका कहना है, जिनका आशा है कि 2-3 मंथ के अंदर इसमें काफ़ी आशाजनक रिपोर्ट, काफ़ी आशाजनक रिजल्ट देखने को मिलेगा, जिसमें भारत के Nizam institute of medical and sciences Hyderabad, Bhubaneswar में, दिल्ली में, पुणे में एवं चेन्नई में कोवैक्सीन पर बृहद स्केल पर ट्रायल्स चल रहा है। I hope बहुत ही ज़्यादा सब कुछ देखने को मिलेगा जो हमारे पक्ष में होगा। बात करते हैं, कोई भी वैक्सीन, दुनिया का कोई भी वैक्सीन बनता है या फिर बनाया जाएगा, प्रेजेंट की बात करें या पास्ट की या फिर फ्यूचर की, कोई भी वैक्सीन कोई भी देश बनाता है उसका उत्पादन सबसे ज़्यादा इंडिया में ही होता रहा है और होगा। हम बात करेंगे S I I Serum Institute of India, Serum Institute of India के सीईओ एडर पूनावाला का कहना है कि कोरोना वैक्सीन बन जाने के बाद, ईजाद हो जाने के बाद उसका प्रोडक्शन सबसे सस्ते और किफ़ायती दरों में इंडिया में ही होगा, जो कि लगभग पूरी दुनिया को 300 से 400 मिलियन डोज भारत बना करके देगा। तो सवाल यहाँ पे ये उठता है कि अगर भारत को वैक्सीन के साथ साथ अगर जो Oxford university के द्वारा बनाई गई वैक्सीन को बनाता है तो क्या भारत को मिलेगा? बिल्कुल नहीं मिलेगा। बहरहाल जब तक उसकी अनुमति नहीं होता है, Oxford university की, अमेरिका की अनुमति नहीं होती है, तब तक हम बना तो सकते हैं लेकिन हम लोग उसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। ठीक है, ठीक उसी प्रकार से जिस प्रकार से आप देखते होंगे एक दर्जी बैठे बैठे कपड़े सिलता है, हज़ारों लोगों को वो नए कपड़े सिल करके देता है, लेकिन खुद वो बेचारा फटे कपड़े पहन करके वो मशीन पर बैठा रहता है और चलाता है। बहरहाल हम इस पर नहीं जाएंगे, सब कुछ ठीक ठाक देखने को मिलेगा। लेकिन एक बात हम आपको बता देते हैं कि कोरोना वायरस के कारण लोग कमज़ोर हो जाते हैं, क्योंकि इस बीमारी में इम्यून सिस्टम पर प्रहार किया जाता है। मरने वालों में अक्सर वे लोग शामिल होते हैं जो पहले से किसी न किसी प्रकार की लंबी बीमारी से ग्रसित पाए गए हैं, जिनमें उच्च रक्तचाप, हृदय संबंधी बीमारी या मधुमेह जैसे बीमारी शामिल है। इस बीमारी से ग्रसित मरीज का कोई पुख्ता इलाज तो नहीं है, लेकिन इसके लक्षण को ठीक किया जा रहा है। ऐसा कंडीशन पाया गया है कि माइल्ड केस वाले पेशेंट लगभग दो वीक में ठीक हो जाते हैं, जबकि सीवियर या क्रिटिकल कंडीशन वाले पेशेंट को ठीक होने में चार से छः सप्ताह लग जाते हैं। जब तक वैक्सीन नहीं आती है तब तक हमें और आपको कैसे स्वस्थ रहना है, बात करते हैं। कुछ हमारे पास पॉइंट है। Be busy, first number busy रहिए, अस्त व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। दूसरी बात है distract yourself from negative thought, नकारात्मक सोचों से बचें। Eat well and drink plenty of water, सही रूप से खाना खाएं और अधिक से अधिक मात्रा में पानी का सेवन करें, अधिक से अधिक मात्रा में पानी पिएं। बी फिजिकली फिट, एक्सरसाइज करें और फिजिकली फिट रहें। Sharing and caring, next point is sharing and caring. आपके मन में कोई भी विचार चल रहा है तो उसे लोगों से शेयर करें, अपने परिवार वालों से शेयर करें और अपने दोस्तों से बात करें और केयरफुल रहें। I hope सब कुछ आपको क्लियर होगा। देखते हैं कितनी सफलता मिलती है, पूरी दुनिया इसमें जद्दोजहद करके लगी है। I hope सब कुछ ठीक रहेगा। जय हिंद साथियों, this is the end of this video.